सिस्टम ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है iPhone 14 plus के साथ। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी आप लोगों की कि भाई iPhone 14 plus का कैमरा लाएं, क्योंकि बड़ी स्क्रीन ज़्यादा बैटरी टाइम में तो देखने को मिलती है, लेकिन इसके कैमरास कहाँ स्टैंड आउट करते हैं क्योंकि इसके अंदर 1.5 के अपर्चर वाला तगड़ा लेंस देखने को मिलता है। तो ये रिकॉर्डिंग भी इस टाइम 14 के साथ हो रही है 4K cinematic mode के अंदर। इस टाइम मैं अपना कोई भी भारी भरकम DSLR use नहीं कर रहा, जैसे कि इंट्रो में मैं करता हूँ। इस टाइम सिर्फ रिकॉर्डिंग इस फोन के साथ हो रही है। और एक बार मैं ज़रा मूव होकर आपको इसके फ्रेम्स भी दिखा देता हूँ कैसे देखने को मिलते हैं, क्योंकि अगर आपको 4K high quality पे इस तरह की वीडियोस चाहिए ना, कंप्लीट DSLR वाली लुक चाहिए, तो आप 14 प्लस को जरूर कंसीडर कर सकते हो। 14 भी ऐसा कुछ रिजल्ट देता है, लेकिन 14 प्लस में आपको कुछ बैटरी टाइमिंग एक्स्ट्रा देखने को मिलती है, डिस्प्ले बड़ी देखने को मिलती है। तो फाइनल कंक्लूजन में चल के बात करते हैं क्या ये वर्थ it करता है। एक बार आपको मैं इसके नॉर्मल सैंपल दिखाता हूँ, व्लॉगिंग वगैरह दिखाता हूँ और पोर्ट्रेट्स की भी बात करते हैं कैसे देखने को मिलते हैं।
ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है 4K 60 FPS के ऊपर, जहाँ पे आप स्टेबलाइजेशन देख सकते हैं और फेस की डिटेल आप नोट कर सकते हैं कितनी है। यहाँ पे आप देखेंगे बैकग्राउंड नेचुरल ब्लर देखने को मिल रहा है और फेस के ऊपर बहुत अच्छी डिटेल ये वाला फोन कवर कर रहा है। और इस टाइम मैं चल रहा हूँ और आप लाइटिंग सिचुएशन भी देख सकते हैं कि इस साइड से हार्श लाइट आ रही है, लेकिन ओवरऑल HDR बहुत अच्छा काम कर रहा है। एक बार मैं मूव होकर आपको इसके ज़रा फ्रेम दिखा देता हूँ कि कैसे देखने को मिलते हैं और थोड़ा सा तेज वॉक करके इसकी स्टेबलाइजेशन देख लेते हैं कि कैसे निकल के आती है। और अगर 4K के ऊपर इसके फोकस की बात करते हैं तो फोकस यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कैसा निकलता है इसका। तो यहाँ पे मैंने लीव्स पे फोकस किया, बैकग्राउंड पे शिफ्ट कर दिया, लीव्स पे फोकस किया, no doubt very fast focus है। और iOS 18 आने के बाद आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, 12 से मैंने वीडियो स्टार्ट कर दिया है, तो कुछ ये वाला फीचर भी आपको देखने को मिलता है। लेकिन 4K पे ये वाला फोन अपने अल्ट्रा वाइड लेंस में शिफ्ट नहीं करता, 3x के ऊपर जूम प्रोवाइड करता है और जूम पे भी आप देख सकते हैं डिटेल डिसेंट निकल के आ रही है। आप कुछ व्लॉगिंग वगैरह करना चाहते हैं तो 4K 60 FPS पे इस तरह की हाई क्वालिटी अल्ट्रा वाइड में आप इस फोन से रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। और अगर पूरा दिन भी रिकॉर्डिंग करेंगे तो इसकी बैटरी ख़त्म नहीं होने वाली। अब मैं जब इसको लाया था ना यहाँ टेस्टिंग करने के लिए तो 97 पे इसकी बैटरी थी। तो यहाँ पे सारे सैंपल वगैरह कलेक्ट करने के बाद फाइनल कंक्लूजन में ज़रा चल के बताता हूँ आपको कि इसकी बैटरी कितनी चलने वाली है। और इस टाइम मैं चल रहा हूँ तो स्टेबलाइजेशन का आइडिया लगा सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट लाइटिंग सिचुएशन है यहाँ पे शिफ्ट हो रही है, तो वो भी आप आइडिया लगा सकते हैं कि किस तरह का रिजल्ट निकल के आ रहा है। और एक बार ज़रा मैं मूव होकर बैक साइड पे अपने फुल हार्श लाइट लाता हूँ तो यहाँ पे मेरे बैक साइड पे बहुत ज़्यादा हार्श लाइट है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़ोन ओवर ब्राइट कर देते हैं, तो इसका कैसा रिजल्ट देखने को मिलता है आप आइडिया लगा सकते हैं। और इस तरह से मूव करके जूम आप इसमें सिर्फ 1.5x के ऊपर कर सकते हो अल्ट्रा वाइड लेंस में, मेन लेंस में 3x कर सकते हो। लेकिन अगर आप 1080p use करते हो तो फिर आप इसमें थोड़ी और ज़्यादा जूम भी कर पाओगे।
यहाँ पर इसके अंदर हमें एक्शन मोड भी देखने को मिलता है, जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। तो ये इसका कुछ प्रीव्यू देखने को मिलता है 2.8K के ऊपर। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि दुनिया पूरी हिल रही है। कुछ इस तरह की मैंने वीडियो रिकॉर्ड की थी और अब यहाँ पे फाइनल रिजल्ट देखें कैसा निकल के आया है। स्टेबलाइजेशन मोड के अंदर बिल्कुल ही स्टेबल कर देता है वीडियो।
यहाँ पे अभी अभी आपने देखा कुछ नेक्स्ट लेवल रिजल्ट निकल के आता है इसके एक्शन मोड के अंदर। अगर आप कोई बाग के वीडियो बना रहे हो, गाड़ी वगैरह पे बना रहे हो, बाय the way ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग इस टाइम इसके फ्रंट कैमरा में हो रही है, इसके सिनेमैटिक मोड में।
यहाँ पे भी आप ऐड देख सकते हैं HDR काफ़ी बेहतर काम कर रहा है। मैं चल रहा हूँ, स्टेबलाइजेशन भी ठीक है, फेस की डिटेल वगैरह भी आप देख सकते हैं अच्छी कवर कर रहा है। 12 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा इसका f1.8 के अपर्चर के साथ, लेकिन रिजल्ट फिर भी डिसेंट दे रहा है। अब एक बार आपको मैं इसके 4K sample दिखाता हूँ कैसा रिजल्ट निकलता है इसके फ्रंट कैमरा में। यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि लाइट कंट्रोल सिनेमैटिक में काफ़ी अच्छा आ रहा है। ये एक इसका मेजर ड्रॉबैक है। 4K 60 FPS पे आप देख सकते हैं बैक साइड को ब्लाउन आउट कर दिया इसने। यहीं पे सिनेमैटिक मोड में बहुत अच्छा रिजल्ट ले रहा था, लेकिन पता नहीं क्या हो जाता है 4K 60 FPS पे बहुत बुरा रिजल्ट है। बैकग्राउंड को फुली ब्लाउन आउट कर देते हैं अपने फ्रंट कैमरा के साथ। एक ये मेन चीज़ इसमें देखने को मिली है मुझे, और सेकंड क्या चीज़ है वो मैं आपको चल के बताता हूँ।
अब बात कर लेते हैं फोटोग्राफी की। इसमें हमें अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलता है और उसके साथ साथ सेकंड लेंस हमें इसमें मेन लेंस देखने को मिलता है इसका। तो आप देख सकते हैं कि दोनों लेंस के दरमियान मैंने शिफ्ट किया, मुझे कोई कलर शिफ्ट देखने को नहीं मिला। और मैक्सिमम जूम 5x पे कर सकते हो, 5x के ऊपर भी काफ़ी रीजनेबल डिटेल देता है ये वाला फ़ोन। यहाँ पे मैंने ये पिक्चर अल्ट्रा वाइड लेंस में क्लिक की थी, फ्रंट साइड से बहुत ज़्यादा तेज़ लाइट आ रही थी अल्ट्रा वाइड, और ये वाली पिक्चर मेन लेंस के साथ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मुझे कोई ज़्यादा कलर का डिफरेंस और डायनेमिक रेंज का डिफरेंस देखने को नहीं मिला। ये पिक्चर मैंने 5x के ऊपर क्लिक की थी, तो 5x के ऊपर भी आप देख सकते हैं अच्छी डिटेल निकल गई। ये मैंने हार्श लाइट में पिक्चर क्लिक की थी ताकि मैं देख सकूँ कि ये कलर कंट्रोल किस तरह का कर सकता है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे कलर कंट्रोल है, बस हल्का सा ओवर ब्राइट फील हुआ है मुझे, यहाँ पे रिफ्लेक्शन आ रही है। अदरवाइज इसका काफ़ी डिसेंट रिजल्ट देखने को मिला मुझे मेन लेंस के साथ भी अल्ट्रा वाइड, और मेन बात 5x के ऊपर भी। अब पोर्ट्रेट्स की बात करते हो तो पोर्ट्रेट्स इस फ़ोन के साथ 1x के ऊपर जस्ट आप क्लिक कर सकते हैं, लेकिन क्या कमाल कमाल के पोर्ट्रेट निकल के आते हैं। जैसे कि इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि ह्यूमन का फेस दूसरी साइड पर था, फिर भी एज डिटेक्शन बहुत अच्छी निकाली इस पिक्चर ने में। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फेस के ऊपर फुल हार्श लाइट हिट कर रही थी और डेप्थ ऑफ फील्ड चेक करने के लिए ये पिक्चर क्लिक की थी, बहुत अच्छी निकल के आई है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि फेस और एज डिटेक्शन बहुत अच्छी है और बैकग्राउंड पे हार्श लाइट भी है, और जो आपको डेप्थ ऑफ फील्ड देखने को मिली है वो भी ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लीव्स कवर किए थे ताकि मैं इसकी प्रॉपर एज डिटेक्शन चेक कर सकूँ। यहाँ पे भी इसने डिसेंट काम किया। उसके बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि फुली शेडो एरिया में था मेरा ऑब्जेक्ट, फिर भी फेस के ऊपर ज़्यादा डिस्टॉर्शन नहीं आई। उसके बाद इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड पे हार्श लाइट थी और मैं शेडो एरिया के अंदर था, फिर भी इसने डिटेल्स कवर की हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा बिजी बैकग्राउंड था, मैंने समझा थोड़ा बहुत ही एज डिटेक्शन में प्रॉब्लम करेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला। मीन्स ये कि 1x के ऊपर तो आप इसके साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी और क्रिस्प पोर्ट्रेट्स निकाल सकते हो। आपको पोर्ट्रेट्स के लिए किसको कहीं ना कहीं ज़रूर कंसिडर कर लेना चाहिए, लेकिन अगर आपको ज़्यादा डेप्थ चाहिए DSLR वाली, वो इसमें देखने को नहीं मिलती। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी क्लोजअप की। तो क्लोजअप भी इस फोन से बहुत अच्छे अच्छे क्लिक कर सकते हो। इसका फोकस बहुत फास्ट है और फोकस के साथ साथ डायनेमिक रेंज बहुत अच्छी है, और f1.5 का अपर्चर होने की वजह से जो नेचुरल बुके बैकग्राउंड पे देखने को मिलता है वो भी बहुत ज़्यादा क्रिस्प और क्लियर देखने को मिलता है। तो अगर आपने कोई शटर स्टॉक वगैरह पे काम करना है या कहीं भी अपनी पिक्चर्स अपलोड करनी होती हैं क्लोजअप्स की, तो आप इसको आंखें बंद करके कंसिडर कर सकते हो। इसका रिजल्ट बहुत ज़्यादा शार्प देखने को मिला है।
एक ड्रॉबैक है कि इसके अंदर मुझे माइक्रो मोड देखने को नहीं मिलता, लेकिन ये है कि आप मेन लेंस के साथ भी हल्का फुल्का जूम भी कर लेना तो आपके पिक्चर के पिक्सल्स जो हैं वो बिल्कुल भी डिस्ट्रॉय या ख़राब नहीं करता। आप इसको माइक्रो फोटोग्राफी के लिए भी कहीं ना कहीं यूज़ कर सकते हैं।
सो डिटेल कैमरा सैंपल देखे उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि अगर आपने व्लॉगिंग करनी है और आप कुछ इस टाइप के बंदे हो जो पहाड़ों में जाते हैं या ऐसी जगह जाते हैं जो जल्दी चार्जिंग नहीं कर सकते, तो आप डेफिनेटली iPhone 14 plus को फॉर व्लॉगिंग ज़रूर कंसीडर कर सकते हो। पोर्ट्रेट्स के लिए मैं इसको रेकमेंड नहीं करता। हाँ, 1x पे अच्छे पोर्ट्रेट क्लिक करता है, लेकिन इसी प्राइस में आप 13 Pro ले लेना, वो इससे ज़्यादा अच्छे पोर्ट्रेट्स क्लिक करता है, क्योंकि इसी प्राइस में बाकी आईफोन्स भी तो आते हैं ना, तो मैंने उस हिसाब से इसको रेकमेंड करना है। अगर आपने कोई हार्ड व्लॉगिंग एंड वीडियोग्राफी करनी है तो आपको ज़्यादा बैटरी टाइम ही चाहिए, फिर आप इसे ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। व्लॉगिंग एंड वीडियोग्राफी में बहुत अच्छा है, पोर्ट्रेट्स एंड फोटोग्राफी में मैं इसे नॉर्मली कंसिडर करूंगा। बाकी इस तरह की वीडियो इस चैनल पर मैं डालता रहता हूँ। किसी किस्म का कोई क्वेश्चन रहेगा नीचे कमेंट में जरूर पूछ सकते हो। अपने भाई को दीजिए इजाजत, मिलते हैं किसी नेक्स्ट बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।